नमस्कार, मैं अजय कुमार। इलेक्टोरल बॉन्ड मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को फिर से डांट लगाई है, फिर से हड़काया है। सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को इलेक्टोरल बॉन्ड के संबंध में उसके पास मौजूद सभी डिटेल का खुलासा करने का आदेश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कंसीएबल डिटेल शब्द का इस्तेमाल किया है। मतलब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को इलेक्टोरल बॉन्ड के संबंध में उन सारे डिटेल का खुलासा करना है जिनके बारे में यह सोचा जा सकता है कि इलेक्टोरल बॉन्ड के संबंध में वह सारे detail state bank of India के पास मौजूद है, मगर वह दे नहीं रही है। जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया के पास इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़े हुए यूनिक अल्फा न्यूमेरिक की मौजूदगी है, serial number की मौजूदगी है, मगर सुप्रीम कोर्ट के कई बार आदेश दिए जाने के बावजूद भी स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने इसे सार्वजनिक नहीं किया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया के चेयरपर्सन 21 मार्च शाम पाँच बजे तक सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दाखिल कर यह बताएँगे कि उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी हुई सभी डिटेल को सार्वजनिक कर दिया है। उनके पास अब किसी भी तरह की डिटेल मौजूद नहीं है। इलेक्टोरल बॉन्ड मामले पर स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया के रवैये से ऐसा लग रहा है जैसे कि वह यह साबित करने पर तुली हुई है कि भले उसके नाम से ऐसा एहसास होता हो कि वह भारत के लोगों की बैंक है, मगर ना तो वह भारत के लोगों का भला चाहती है, ना तो भारत की सरकार का भला चाहती है। वह बस यही चाहती है कि कैसे भी करके मोदी सरकार के दौर में नेताओं और corporate की साठगांठ का जो धंधा चल रहा है वह उजागर ना हो। 15 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को असंवैधानिक करार करके खारिज कर दिया था, पूरी तरह से तत्काल प्रभाव से बंद करने का आदेश दे दिया था और स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया से कहा था, स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को निर्देश दिया था कि इलेक्टोरल बॉन्ड के खरीदारों और इलेक्टोरल बॉन्ड भुनाने वालों से जुड़े हुए जितने भी, भी उसके पास सूचनाएँ हैं जिसे एक वोटर को जानना चाहिए, वह सबको 6 मार्च 2024 तक election commmision ऑफ़ इंडिया के वेबसाइट के जरिए पब्लिक के सामने रख दे। स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने करीबन 15 दिन से ज्यादा वक्त तक इस सूचना पर वह बैठी रही और 6 मार्च से दो दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट में ही अर्जी डाल दी कि इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने वालों और भुनाने वाले पॉलिटिकल पार्टियों के मिलान करने में बहुत मुश्किल आ रही है, उसे तीन महीने का वक्त चाहिए, मतलब लोकसभा चुनाव से पहले वह आंकड़े नहीं दे पाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया की अर्जी को खारिज कर दिया, कहा कि आपके पास इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने वालों और इलेक्टोरल बॉन्ड भुनाने वाले पॉलिटिकल पार्टियों के जिस तरीके से जितने भी आंकड़े मौजूद हैं उसे सार्वजनिक कर दीजिए। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने किस तारीख को इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा गया और किस तारीख को political party ने इलेक्टोरल बॉन्ड भुनाया, इससे जुड़ी हुई सूचनाओं को सार्वजनिक कर दिया।
मगर इलेक्टोरल बॉन्ड के साथ जुड़े हुए unique alpha numerical serial number को सार्वजनिक नहीं किया। मतलब स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी जिन सूचनाओं को पब्लिक में दिया, उससे यह तो पता चल जाता है कि किसने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा है और किसने भुनाया है, मगर यह नहीं पता चलता है कि किसने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदकर किसको दिया है। यह पता चलने के लिए जरूरी है कि इलेक्टोरल बॉन्ड पर मौजूद unique alpha numeric serial number भी सार्वजनिक कर दिया जाए। इसको स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने छिपा लिया। सुप्रीम कोर्ट ने फिर से इस मामले की सुनवाई की। सुनवाई करते हुए chief justice of India Chandrachud ने कहा कि स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया के रवैये से ऐसा लग रहा है जैसे वह चाहती हो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ इंडिया उसे हर डिटेल मांगे, तब जाकर के वह इलेक्टोरल बॉन्ड की हर डिटेल को सार्वजनिक करे। स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को ऐसा रवैया नहीं अपनाना चाहिए कि वह यह तय करे कि इलेक्टोरल बॉन्ड के संबंध में उसे कौन सी डिटेल देनी है और कौन सी डिटेल नहीं देनी है। उसे ईमानदारी से सारे डिटेल को सार्वजनिक कर देना चाहिए। 18 मार्च की तारीख को हुई इस सुनवाई पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ इंडिया का अंदाज स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को हड़काने और फटकारने किस्म का था। ऐसा था जैसे कि supreme court state bank of India को डांट रही हो। बार बार स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को आदेश देने के बावजूद भी वह इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़े सभी डिटेल को सार्वजनिक क्यों नहीं कर रही है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि 21 मार्च शाम पांच बजे तक state bank of India court में एफिडेविट दाखिल कर यह बताएगी कि उसने इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़े हुए सभी डिटेल को सार्वजनिक कर दिया है, किसी तरह के डिटेल को अपने पास नहीं रखा है। यह जिम्मेदारी कोर्ट या किसी याचिकाकर्ता की नहीं होगी कि अगली बार कोर्ट या याचिकाकर्ता यह बताएँ कि स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने अमुक जानकारी को छिपा लिया है। स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया को खुद यह कानूनी कागज पर बताना पड़ेगा, मतलब एफिडेविट दाखिल करके बताना पड़ेगा कि उसने इलेक्टोरल बॉन्ड के संबंध में किसी भी तरह की जानकारी को छिपाया नहीं है। वकील Prashant bhushan ने ट्वीट कर लिखा कि SBI को अल्फा न्यूमेरिक नंबर सहित बॉन्ड के सभी डिटेल तुरंत जारी करने का आदेश देने के लिए सुप्रीम कोर्ट को बहुत बहुत धन्यवाद, जो अंततः लोगों को निर्णयात्मक रूप से मिलान करने की अनुमति देगा कि किस दानकर्ता ने, किस donor ने किस political party को कब दान दिया। सरकार इसे छुपाने के लिए बेताब थी। सीआईआई, FICCI, ASSOCHAM ये व्यापारिक कारोबारियों का संगठन है, वह भी चाहते थे कि इसे छुपा लिया जाए। अब आप पूछेंगे कि वकील Prashant bhushan की बातों में FICCI और ASSOCHAM जैसी संस्थाएँ कहां से आ गई? तो बात यह है कि 18 मार्च यानी आज की सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई में FICCI और ASSOCHAM के प्रतिनिधि के तौर पर देश के नामी गिरामी वकील मुकुल रोहतगी और मैथ्यूज नेदुम्पारा भी पहुंचे थे।
FICCI और Assocham जैसी संस्थाएँ, कंपनियाँ और उद्योग जगत की प्रतिनिधि करने वाली संस्थाएँ हैं। इनके लाखों सदस्य हैं। सुप्रीम कोर्ट में इनका आवेदन पेश करने वाले मुकुल रोहतगी का कहना था कि उन सूचनाओं को उजागर न किया जाए जिससे यह पता चले कि किसने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदकर किस political party को चुनावी चंदा दिया है। मतलब जो सीरियल, यूनिक सीरियल नंबर को उजागर करने की बात की जा रही है, उसे उजागर न किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के पाँचों जज इस आवेदन पर झल्ला गए। Chief justice of India Chandrachud ने कहा कि जब हमने इस पर फैसला दे दिया है, उसके बाद आप आ रहे हैं, अभी हम आपको नहीं सुन सकते हैं, हम आपके लिए कोई अलग व्यवस्था नहीं कर सकते हैं। जैसी व्यवस्था सबके लिए है वैसे ही आपके लिए भी है। बताइए, मतलब आप ही सोच कर देखिए कि इन कारोबारियों की इतनी हिम्मत आती कहां से है कि उनकी तरफ से पेश हुए जाने माने वकील सुप्रीम कोर्ट में बिना लिखित आवेदन के पहुंच जाते हैं, बिना सही प्रक्रिया को अपनाए हुए पहुंच जाते हैं, फैसले के महीने भर बाद फैसले को बदलने के लिए मौखिक आवेदन करने लगते हैं। इतनी हिम्मत आती कहां से है? क्या इसी तरह से देश के करोड़ों किसानों के प्रतिनिधि सुप्रीम कोर्ट में पहुंच सकते हैं कि हमें हमारे मेहनत की वाजिब कीमत नहीं मिल रही है, एमएसपी की लीगल गारंटी दे दीजिए? यह तो हुई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर सुप्रीम कोर्ट की डांट और फटकार की बात। अब इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़े हुए कुछ और खुलासे पर बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 2019 और नवंबर 2023 में सभी पॉलिटिकल पार्टियों को कहा था कि वह अपने इलेक्टोरल बॉन्ड के डिटेल को election commmision ऑफ इंडिया को सौंप दे। पॉलिटिकल पार्टियों ने अपने डिटेल को election commmision ऑफ इंडिया को सौंप भी दिया था। इसी डिटेल को election commmision ऑफ इंडिया ने 17 मार्च को पब्लिक कर दिया है। यानी कि साल 2018 से लेकर के फरवरी 2024 तक जब तक इलेक्टोरल बॉन्ड की योजना चल रही थी, उस दौरान के सभी आंकड़े सार्वजनिक हो गए हैं जो इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने वालों से जुड़े हैं और पॉलिटिकल पार्टियों के भुनाने वाले से जुड़े हैं। उस दौरान तकरीबन 16,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के इलेक्टोरल बॉन्ड बिके। इस दौरान चौरासी सौ करोड़ रुपए से ज्यादा रुपए का इलेक्टोरल बॉन्ड केवल भाजपा के हिस्से में आया है। मतलब 50 प्रतिशत इलेक्टोरल बॉन्ड का पैसा भाजपा की जेब में गया। इसके बाद कांग्रेस का नंबर आता है जिसे तकरीबन 1950 करोड़ रुपए मिले। तीसरे नंबर पर तृणमूल कांग्रेस का, जिसे 1707 करोड़ रुपए मिले। मतलब गृह मंत्री Amit Shah से लेकर के भाजपा के जितने भी मंत्री यह कह रहे हैं कि कुल 20,000 करोड़ रुपए में से 6000 करोड़ रुपए का इलेक्टोरल बॉन्ड भाजपा को मिला है, वह सरासर झूठ बोल रहे हैं। झूठ बोलना भी उनके लिए गलत शब्द होगा, क्योंकि वह सच जानने के बावजूद भी जबरन झूठ बोल रहे हैं ताकि लोगों को लगे कि जो वह बोल रहे हैं वह सच है। इसे ही लोकतंत्र के साथ गद्दारी कहा जाता है। मामला साफ-साफ दिख रहा है कि कुल 25 से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टियों ने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए पैसा लिया है। उसमें से केवल एक पार्टी भाजपा को 50 प्रतिशत की हिस्सेदारी मिली है। मतलब भाजपा के अलावा सारी पॉलिटिकल पार्टियों को 50 प्रतिशत के भीतर सिमटी हुई हैं। मतलब इलेक्टोरल बॉन्ड के पैसे की गली भाजपा के दरवाजे पर खुलती है, केवल यही दिख रहा है। DMK, AIADMK, Aam Aadmi party, Janata Dal United, National Conference, Samajwadi party, Sikkim Democratic party, Goa party, Maharashtra Gomantak party जैसी 10 क्षेत्रीय पार्टियों ने election commmision को मार्च 2018 से लेकर के अप्रैल 2019 के बीच में लिए गए इलेक्टोरल बॉन्ड की लिस्ट में यह भी बताया गया है कि उन्हें इलेक्टोरल बॉन्ड देने वाला दाता कौन है, मतलब कौन कौन उनका donor है। मतलब उन्होंने यह भी बताया कि उन्हें चुनावी चंदा इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए किसने दिया है। मगर BJP, कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस ने अपने लिस्ट में इस जानकारी को साझा नहीं किया है। मतलब उन्होंने चुनावी चंदा देने वालों का लिस्ट जग जाहिर कर दिया है, जिन्हें चुनावी चंदा बहुत कम मिला है। मगर जिस भाजपा के लिए लगता है कि चुनावी चंदा स्कीम बनाई गई है, उसने अपने चुनावी चंदा दान देने वालों को उजागर नहीं किया है। भाजपा कह रही है क्योंकि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम के तहत donor का नाम रिकॉर्ड में रखने का कोई नियम नहीं था, इसलिए उसने चुनावी चंदा देने वाले donor का नाम अपने रिकॉर्ड में नहीं रखा है। बताइए, इस तरह का तर्क देने वाली पार्टियां किसी भी तरह से राम राज्य लाने वाली पार्टियां होने का दावा कर सकती हैं? मतलब जनता को इतना तो बेवकूफ नहीं समझना चाहिए। इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने वालों ने भारतीय लोकतंत्र के सबसे बुरे चेहरे को सबके सामने पेश कर दिया है। सरकार की जिम्मेदारी है कि वह सबके लिए कारोबार करने का बेहतर माहौल बनाए। जो बेईमान किस्म से कारोबार कर रहे हैं उनकी बेईमानी को रोके, चेतावनी दे, अगर नहीं माने तो कारोबार की दुनिया से उन्हें बाहर करे। मगर इलेक्टोरल बॉन्ड खुलासे से तो ऐसी तमाम संभावनाएं दिख रही हैं कि मोदी सरकार ने चंदा लिया है, धंधा किया है, रिश्वत लिया है, ठेका दिया है, हफ्ता वसूली की है, फर्जी company बनाकर चंदा लिया है और चंदा देने वालों को डकैती करने की छूट दी है। इस पूरे प्रवृत्ति पर पहले मैं दो एपिसोड बना चुका हूं, आप उसे एक बार फिर दे सकते हैं। कुछ नए खुलासे सामने आए हैं, वह इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए काला धन को बैंकिंग रूट के जरिए पॉलिटिकल पार्टियों को भेजा जा रहा था। पॉलिटिकल पार्टियों को दिए जाने वाले चुनावी चंदे पर टैक्स नहीं लगता है। मतलब इसकी भी संभावना बनती है कि जिन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा होगा उन्होंने उसमें अपना काला पैसा डाला होगा और वह काला पैसा बैंकिंग रूट के जरिए पॉलिटिकल पार्टियों के पास पहुंच गया होगा। इसके साफ प्रमाण मिल रहे हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए काला धन खत्म नहीं हो रहा था, बल्कि पॉलिटिकल पार्टियों तक पहुंचाया जा रहा था। Amit Shah जो बात कह रहे हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड काला धन खत्म करने के लिए लाया गया था, वह पूरी तरह से गलत साबित हो रहा है। यह दिख रहा है कि चुनावी चंदे और काले धन की परेशानी को दूर करने के लिए जो इलेक्टोरल बॉन्ड का इंजेक्शन दिया जा रहा था, उससे चुनावी चंदा और काले धन की परेशानी की बीमारी खत्म नहीं हो रही थी, बल्कि कैंसर का रूप ले रही थी।
कैंसर का धंधा चल रहा था। इलेक्टोरल बॉन्ड जब योजना आई थी, उससे पहले corporate चुनावी चंदे को लेकर के यह नियम बना था कि कोई भी company अपने पिछले तीन साल के कुल प्रॉफिट के साढ़े सात प्रतिशत से ज्यादा चुनावी चंदा नहीं दे सकती है। भाजपा की सरकार ने इस नियम को खत्म कर दिया था, यानी इसकी संभावना बन गई कि कमाई हो या ना हो, मगर कंपनियाँ पॉलिटिकल पार्टियों को अपनी कमाई से कई गुना ज्यादा चुनावी चंदा दे सकती हैं और कोई उनसे सवाल भी नहीं पूछेगा। इसकी संभावना बन गई कि फर्जी company बना दी जाए, उसे company की कमाई हो या ना हो, और उसका इस्तेमाल इसलिए किया जाए कि इस company के जरिए चुनावी चंदा दिया जा रहा है। चुनावी चंदा के खरीदारों की लिस्ट से यही प्रमाण निकलकर सामने आ रहे हैं। इसके तो कई प्रमाण सामने आ गए हैं कि कई ऐसी कंपनियाँ हैं जिन्होंने अपने प्रॉफिट से कई गुना ज्यादा पॉलिटिकल पार्टियों को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए चुनावी चंदा दिया। इसी क्रम में अब दूसरा खुलासा यह हुआ है कि 2018 के बाद से कम से कम 43 कंपनियाँ जो 2018 में या उसके बाद बनी, मतलब 43 कंपनियाँ वह हैं जो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम के लागू हो जाने के बाद स्थापित हुई। इन्होंने अपनी स्थापना के कुछ ही महीनों के भीतर इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे। इन सभी ने कुल मिलाकर तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए का चंदा दिया है। इनमें से ज़्यादातर संभावित रूप से फर्जी कंपनियाँ हैं जिनकी स्थापना इलेक्टोरल बॉन्ड के तहत चंदा देने या ऐसे ही अन्य गुप्त सौदे के मकसद से की गई है। मतलब आप ही बताइए कि क्या कोई ईमानदार ढंग से चलने वाली company अपनी स्थापना के कुछ महीने के भीतर ही भारत की राजनीतिक दलों को चुनावी चंदा देगी? इस तरह की बातें सुनकर आप हंसेंगे कि जो कंपनियाँ अपनी कर्मचारियों को सालों साल तक ढंग की सैलरी नहीं दे देती हैं, अपनी उनकी सैलरी नहीं बढ़ाती हैं, वह ऐसा कैसे कर सकती हैं? The Wire में छपी संगीता बरुआ की रिपोर्ट बताती है कि साल 2018 में prevention of money laundering act के तहत नियमों का उल्लंघन करने के लिए वित्त मंत्रालय द्वारा जिन कंपनियों को हाई रिस्क के कैटेगरी में रखा गया था, उनमें से कम से कम 19 कंपनियों ने इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे हैं। इन कंपनियों ने कुल मिलाकर के 100 करोड़ से ज्यादा का इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे हैं। 19 कंपनियों में से 16 कंपनियाँ कोलकाता के लाल बाजार में रजिस्टर्ड हैं, जो फर्जी कंपनियों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने का असर यह हुआ है कि इन 19 कंपनियों में से 18 कंपनियाँ फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट की हाई रिस्क की एनुअल लिस्ट में शामिल नहीं हुई। मतलब सवाल साफ है कि मनी लॉन्ड्रिंग कानून का उल्लंघन करने के आरोप में घिर रही इन कंपनियों को चुनावी चंदा लेकर के आरोप मुक्त कर दिया गया। कांग्रेस की तरफ से जयराम रमेश ने इन प्रवृत्तियों पर तंज कसते हुए लिखा है कि प्रधानमंत्री ने विदेशों से काला धन वापस लाकर प्रत्येक भारतीयों के खाते में 15 लाख रुपए जमा कराने का वायदा किया था, लेकिन ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री ने इसके बदले पूरी राशि भाजपा के खाते में जमा कराने की साजिश रची है और इस साजिश का जो जरिया बना है वह इलेक्टोरल बॉन्ड है। स्क्रॉल पर प्रोजेक्ट इलेक्टोरल बॉन्ड के नाम से छपी रिपोर्ट बताती है कि अप्रैल 2019 से लेकर के फरवरी 2024 के बीच के लिए जारी इलेक्टोरल बॉन्ड के आंकड़ों से पता चलता है कि तकरीबन 35 फार्मास्यूटिकल कंपनियों ने 1000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदकर चुनावी चंदा दिया है। इनमें से तकरीबन सात फार्मास्यूटिकल कंपनियाँ ऐसी हैं जिन्होंने तब चुनावी चंदा दिया जब खराब दवाइयाँ बनाने के आरोप पर उन कंपनियों की छानबीन चल रही थी। मतलब सोच कर देखिए, अंदाजा लगा सकते हैं आप कि बैड क्वालिटी ऑफ ड्रग्स बन रहा था। The reporters collective का खुलासा बताता है कि एनर्जी सेक्टर की कंपनियाँ जैसे कि माइनिंग के क्षेत्र में लगी हुई कंपनियाँ, कोयला, gas, thermal power, solar, wind power, hydro power, transmission line, smart meter के क्षेत्र में लगी हुई कंपनियाँ, इस तरह की जो कंपनियाँ होती हैं, इन्होंने कुल खरीदे गए इलेक्टोरल बॉन्ड का मतलब जब से इलेक्टोरल बॉन्ड योजना लागू हुई और जब तक चली उस दौरान जितने इलेक्टोरल बॉन्ड बिके हैं उनमें से 30% इलेक्टोरल बॉन्ड मतलब 3600 करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदकर चुनावी चंदा के तौर पर एनर्जी सेक्टर की कंपनियों ने पॉलिटिकल पार्टियों को चुनावी चंदा दिया है। यह आंकड़ा बताता है कि बिजनेस के माहौल पर बहुत बड़ा यह आंकड़ा सवालिया निशान खड़ा करता है कि संभव है कि इन्होंने चुनावी चंदा इसलिए दिया हो ताकि एनर्जी सेक्टर की कंपनियाँ वहाँ अपना धंधा कर सकें जहाँ पर्यावरण के नियमों के मुताबिक उन्हें काम नहीं करना चाहिए, या सरकार ने अपना धंधा इन्हें डालने के नाम पर इनसे करोड़ रुपया वसूला हो। अभी तक तो इतनी जानकारी मिली है, आगे कुछ और खुलासा होगा तो आगे और रिपोर्ट इस पर की जाएगी।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।